Welcome back, Old Book Acad.
Hello friend, welcome back. आपका स्वागत है आपके अपने Old Book Acad चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं, इसका नेक्स्ट लेक्चर रहेगा। इससे पहले के दो लेक्चर अगर आपने नहीं देखे हैं तो उसे ज़रूर देख लें, क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर चल रहे हैं जो कि आपके CTET and UP-TET and other state, अगर किसी भी टेट की आप स्टडी कर रहे हैं या प्रिपरेशन कर रहे हैं देन आपको ये हेल्प करेगा। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। तो हमारा इससे पहले हमने जो लेक्चर में पढ़ लिया था कि किस प्रकार से हमारा जो लेक्चर में चल रहा था कि स्टेज कौन कौन से होते हैं उसके बारे में जान लिया था, लेकिन अब डिटेल में हम एक एक स्टेज को उठाते जाएंगे और उसके बारे में जानते जाएंगे। तो पहली हमारी जो स्टेज है पेरीनेटल स्टेज। राइटिंग का थोड़ा आप देख लें क्योंकि राइटिंग में भी, लेकिन मैं बोल रहा हूँ तो उसको आप स्पेलिंग कर सकते हैं, ठीक ठीक है। तो यह है पेरीनेटल स्टेज, या फिर इसे हम कंसेप्शन भी बोल सकते हैं या प्रेगनेंसी पीरियड भी बोल सकते हैं, जिसे हम हिंदी बोलते हैं प्रसव पूर्व अवस्था। नेक्स्ट आपकी है इनफैंसी। ओके, इनफैंसी पीरियड है यह आपका, या जिसे हम बोलते हैं शैशवावस्था। और ये आपका चाइल्डहुड है जो आपकी आपकी बाल्यावस्था बोली जाती है। एडोलसेंस है जो आपकी किशोरावस्था बोली जाती है। ये आपकी होती है आ, गर्भ से जन्म तक की अवस्था होती है, जो ये वाली होती है फर्स्ट, गर्भ से जन्म तक की अवस्था होती है। नेक्स्ट आपकी आती है होती है गर्भावस्था होती है टोटली। और उसके बाद जो इन्फेंसी आती है वो आपकी होती है जीरो से टू टू ईयर की अवस्था होती है। और उसके बाद आप चाइल्डहुड में पहुंचते हैं तो यह आपका टू से ट्वेल्व ईयर हो जाता है, ये ट्वेल्व ईयर तक की अवस्था होती है। और ये जो एडोलसेंस है ये होती है ट्वेल्व से एटीन तक की अवस्था होती है। ऑलमोस्ट I know कि very well about you, but हम इसको दोबारा से एक बार देखते हैं। नेक्स्ट चलते हैं आगे। अब यहाँ से हमारा जो है स्टेज, पहली स्टेज हम जिसको हम डिस्कस करेंगे वो कौन सी स्टेज है, पेरिनेटल। अब मैंने यहाँ पर जितने भी इसके नेम से वो यहाँ पर नहीं लिखे हैं, इससे पहले आप देख चुके होंगे कौन कौन से नेम है। तो देखते हैं, इसे हम बोलते हैं प्रसव पूर्व अवस्था। ओके, और इसकी जो अवस्था मैंने बताई है वो आपको बताया है जो है गर्भ से आपके स्टार्ट होती है और जन्म तक होती है। <clears throat> तो पहली चीज़ है कि इसमें जो टाइम पीरियड है वो दो सौ अस्सी डे, अगर डे में पता करें कि कितने टाइम का एक टाइम है तो गर्भावस्था है तो वो दो सौ अस्सी डे होते हैं, यानी कि अगर दिन में बात करें। लेकिन अगर मंथ में बात करता है वहीं तो ये नौ मंथ होता है, लेकिन कहीं कहीं आपको नौ मंथ प्लस टेन डेज भी दिखेगा, तो आप दोनों कंसिडर कर सकते हैं। और ये जो आपका अगर वीक में बात करता है यानी सप्ताह, तो वहाँ पर आप चालीस से बयालीस वीक की बात करेंगे। That clear. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट लिखे हुए हैं यहाँ पर, इसमें कोई भी मिस करने का कंसेप्ट नहीं है। <clears throat> अब यहाँ पर मैं जो और डिटेल में जा रहा हूँ, पहला ए जो पॉइंट मैंने बनाया है जर्मिनल स्टेज, यानी इसे हम बीजावस्था बोलते हैं, और ये आपके DSSSB वगैरह में पूछा जाता है, CTET में मे भी कभी कभी होता है, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट तो इंपॉर्टेंट है। देख लेते हैं बीजावस्था यानी जर्मिनल स्टेज है जो है ये मैंने बताया गर्भाधान से आपकी पंद्रह दिन तक की होती है, यानी पंद्रह डेज तक की अवस्था होती है। जिस समय से मदर ने कंसीव किया है उसके बाद पंद्रह दिनों तक ये अवस्था रहती है। उसके बाद फिर सेकंड स्टेज जो बी है एम्ब्रियोनिक स्टेज, जिसे हम पिंडा अवस्था बोलते हैं। वै, वैसे आप इसे इंग्लिश में याद रखें ज़्यादा बेटर रहेगा इंग्लिश में, क्योंकि कम नेम होते हैं, हिंदी में बहुत सारे नेम उसके अलग अलग होते हैं, एक ही कई नेम होते हैं, ऐसे समझ सकते हैं। तो ये आपको समझ में आएगा कि जो एम्ब्रियोनिक स्टेज है वो टू वीक यानी दो सप्ताह से और टू मंथ तक की अवस्था होती है, यानी समय होता है इसका। दूसरा आपका सी जो है फीटस, और फीटस यानी भ्रूणावस्था है, और ये कब से कब तक हुई, दो मंथ से आपका बर्थ, यानी जब तक उसका बर्थ नहीं होता ये तब तक अवस्था चलती है। अच्छा एक चीज़ और आपको यहाँ समझा दें, थोड़ा साइंसिकल हो जाएगा। आप देख रहे हैं जर्मिनल है, फिर आपका एम्ब्रियोनिक है, ये जो अवस्था है ना यहाँ तक जो है उसमें कोई भी जान नहीं पड़ी हुई है, लेकिन जब फीटस बोला जाता है तो दैट मीन कि वो अब लाइव है, यानी वो उसमें जीवन आ चुका है बच्चे में, तो फीटस इसीलिए बोलते हैं। ओके, और बाकी आप ट्रिक से याद कर सकते हैं, जी ई एफ से आपका पहली जर्मिनल कितने कितने टाइम की है, उसके बाद एम्ब्रियोनिक और फिर फीटस। नेक्स्ट पे पहुंचते हैं अब। उसके बाद आता है सेकंड स्टेज जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपकी कौन सी है, इन्फेंसी पीरियड, जिसे हम बोलते हैं शैशवावस्था। इसका टाइम पीरियड मैंने बता रखा है टू जीरो से टू ईयर होता है। इसको हम क्या बोलते हैं कि पार्चुनेट पार्चुनेट कॉल भी बोलते हैं, जिसमें क्या होता है गर्भनाल काटने तक का समय, यानी जो ये पार्चुनेट काल है ये कौन सा काल होता है, अगर पूछ लेता है basically question what is the parturition call, तो पीरियड अगर बोले तो आपको बताना होगा कि भाई ये कौन सा है, इसमें क्या होता है, कैसे इसके अंदर क्या फीचर्स हैं, तो आपको पता होना चाहिए। गर्भनाल जो होती है हमारी, जो बच्चा होता है उसके नाभि से जुड़ी हुई होती है, वो काटने का जो समय होता है उसी को बोलते हैं गर्भनाल काटने का समय। यानी ये जो इसका एक पूरा सेंटेंस का एक वर्ड दे रखा है उसको हम समझ रहे हैं। फिर नियोनेट जो होता है जन्मजात नवजात शिशु होता है उसे हम जानते हैं। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट होता है वेरी इंपॉर्टेंट जो है कि हेड। हेड के बारे में पूछ रहा है कि हेड जो होता है बॉडी का वन फोर्थ होता है बच्चे का जब वो जन्म लेता है। और उसके बाद बॉडी का, ठीक है मैंने लिख भी रखा है, जो उसका बॉडी है उसका वन फोर्थ होता है हेड। अब हेड जो है उसका वेट ऑफ द ब्रेन जो है वो 350 ग्राम का होता है। कितना? 350 ग्राम का वेट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर इंच में बात करें बच्चे का तो वो 18 से 19 इंच का होता है, और अगर पाउंड में बात करें तो वो क्या होगा उसका सेवन टू एट पाउंड, ठीक है, ये उसका वेट की बात कर रहा है। <clears throat> बात क्लियर होती है। नेक्स्ट पे हम बात करते हैं कि हेड जो है एट बर्थ के समय तो होता है 300 आपका 50, उसके बाद 350 से जब बर्थ के बाद दो साल का हो जाता है तो उसका जो 700 हो जाता है जो मस्तिष्क का यानी हेड का जो भार है, और सिक्स ईयर में जाके वो 12.50 ग्राम और फिर उसके बाद 16 यानी 15 से 16 के समय जो होता है उसका 1200 ग्राम का उसका जो हेड है वो हो जाता है। ये काफ़ी छोटी छोटी चीज़ें हैं लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद रखनी है।
अब यहाँ पर हम जो तीसरी स्टेज है मैं उसको डिक्टेट करने जा रहा हूँ, बट इसमें सबसे मेन चीज़ यहाँ पर यह आता है कि चाइल्डहुड, मैंने इससे पहले आपको बता दूँ कि चाइल्डहुड में दो स्टेजेज होती हैं और यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि यहाँ पर मोस्टली बच्चे क्या होते हैं, कंफ्यूज होते हैं, यानी मोस्टली जो होते हैं वो कन्फ्यूजन यहाँ से ही होता है, ठीक है, मोस्टली कन्फ्यूजन होता है यहाँ से। अब जैसे बात करूँ तो चाइल्डहुड, चाइल्डहुड हम बोलते हैं बाल्यावस्था, जिसकी स्टेज मैंने आपको बता रखी है आपकी, यहाँ पर आप टू कर लें या थ्री आपका चलेगा, क्योंकि टू वहाँ तक था, उसके बाद ही हम स्टार्ट कर रहे हैं। टू से कहीं कहीं आपको मिलेगा टू से ट्वेल्व और कहीं कहीं थ्री से भी ट्वेल्व मिल सकता है, तो आप दोनों लेके चलेंगे। लेकिन अब यहाँ पर चाइल्डहुड में पहली आती है अर्ली और फिर आता है लेटर, यानी अर्ली चाइल्डहुड में तो थ्री टू सिक्स ईयर हो गई इसकी स्टेज, जो एक ईयर हो गया आपका, और इसकी जो अवस्था है आपकी लेटर चाइल्डहुड उसको हम बोलते हैं यहाँ पर सिक्स टू ट्वेल्व ईयर की होती है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन बनते हैं ना डायरेक्ट आपके चाइल्डहुड से नहीं आते, क्योंकि चाइल्डहुड मोस्टली you know कि हर बच्चा थोड़ा बहुत उसके फीचर जानता है, लेकिन क्वेश्चन में जो आपके या कन्फ्यूजन जहाँ से आपका वन होता है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, यानी अर्ली और लेटर चाइल्डहुड से स्टार्ट होता है। तो इसीलिए मैंने ये चार्ट यहाँ पर बनाया पहले कि किस प्रकार से हम जो चाइल्डहुड और अर्ली चाइल्डहुड को हम समझ लें या लेटर चाइल्डहुड। अब हम इसको डिटेल में समझते हैं। अब मैंने यहाँ पर फीचर लिखे हुए हैं अर्ली चाइल्डहुड जो कि पूर्व बाल्यावस्था होती है और इसकी स्टेज मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें जो बात करेंगे ना इमिटेशन, अर्ली चाइल्डहुड में बच्चा मैंने बताया कि थ्री से सिक्स ईयर का होता है और उसमें बच्चा एक अंकुरण करके यानी अनुकरण करके सीखता है, बच्चा देख कर सीखता है। अगर बच्चे के सामने कोई आ, उसे अच्छी अच्छी बातें बोल रहे हैं देन अच्छी अच्छी बातें सीखेगा। मोस्टली अपने बैड एग्जाम्पल है थोड़ा सा देख सकते हैं कि अगर जैसे छोटे छोटे बच्चे होते हैं जब वो घर के बाहर खेलना स्टार्ट कर देते हैं तो उन्हें कुछ आस पड़ोस के आपके लोग होते हैं जो उन्हें गालियाँ सिखा देते हैं। तो बच्चा क्या कर रहा है, जैसा उसे बता दिया वो उसे वैसे ही अंकुरण मतलब अनुकरण करता है या इमिटेट करता है और उसे वो सीख लेता है। तो इस प्रकार का एग्जाम्पल इससे आपको बहुत अच्छे से याद रहेगा। इमिटेशन जो एज है वो कौन सी एज होती है, वो अर्ली चाइल्डहुड को ही हम बोलते हैं। नेक्स्ट आपका एनिमिज्म। एनिमिज्म जो होता है सजीववाद की अवस्था, मतलब इसमें यह होता है कि बच्चा छोटा होता है, उसे जैसे कोई भी चीज़ है उसको टॉय वगैरह है और सपोज उसे गिर जाए या कुछ भी हो जाए तो वो पता है क्या करता है, रोने लगता है। देन अगर आप उसकी पिटाई कर दो, उसके जो टॉय है तो वो खुश हो जाता है, उसे लगता है कि इसे भी दर्द हो रहा है। अगर मैं बात करूँ जैसे बच्चा जब खेलते खेलते गिर जाता है तो मोस्टली क्या करते हैं कि उसे उठाते हैं, बोलते हैं चींटी मर गई, या फिर उसे बोल देते हैं कि अभी मैं इसको भी पिटाई कर देता हूँ। तो उसको आप जो आपका फ़र्श है या आपका बेड है जिससे उसको लगी है वो क्या करते हैं, उसको हम थोड़ा सा थपथपाते हैं या मारते हैं तो उसे ऐसा लगता है इसको भी दर्द हो रहा है जैसे मुझे दर्द हो रहा है। तो वही जो पूरा कंसेप्ट है वही एनिमिज्म का होता है। टॉयज, टॉयज मतलब खिलौना अवस्था, इसमें बच्चा खिलौने वगैरह से खेलता है, ये आपको पता है। ये सारे जो पॉइंट है ये क्वेश्चन आए हुए हैं और ये क्वेश्चन बनते हैं इनसे, बिल्कुल की पॉइंट है। टॉयलेट ट्रेनिंग, इसी एज में बच्चा टॉयलेट ट्रेनिंग भी सीखता है। ये क्वेश्चन थ्योरी में बनाएगा कि इस प्रकार से पूरा मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कराऊंगा तो आपको समझ में आएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं और ये कितने इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकते हैं। उसके बाद प्री गेंग एज, आप प्री गेंग एज है क्योंकि प्री, प्री गेंग एज जो है आपकी जिसमें बच्चा अर्ली स्कूल में जाता है, ये स्कूल एज भी कहते हैं जाने लगती है, क्योंकि ये प्राइमरी में बच्चा एडमिशन लेता है। थ्री से जो सिक्स ईयर की जो एज होती है उसमें बच्चे एडमिशन कराने लगते हैं और उसमें बच्चे को स्कूल भेजना भी स्टार्ट किया जाना शुरू कर देते हैं। लेकिन आजकल तो अब जो किंडरगार्टन चल रहा है तो उसमें और है, पहले भी तो पहले तो सिक्स के बाद ही उसका जो है स्टेज ही स्टार्ट होती थी। ये प्ले एज भी है। उसके बाद सेल्फ सेंटर्ड है। अब यहाँ पर बच्चा जो सेल्फ सेंटर्ड है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि सेल्फ सेंटर मतलब बच्चा सिर्फ अपने आप को ही सेंटर्ड मान के चलता है, उसे दुनियादारी से कोई मतलब नहीं होता। उसे अगर कोई भी चीज़ चाहिए, सपोज उसको अगर मैंगो चाहिए और एक मैंगो दिया उसको, फिर भी कह रहा है मुझे दो चाहिए, तो फिर आपको मिले या ना मिले उससे फ़र्क नहीं पड़ता, उसे दो चाहिए। तो मतलब इसलिए बोलते हैं सेल्फ सेंटर है वो अपने आप, ठीक है, वो अपने आप को सेल्फ अपने जो है वो सेंटर में रख के सोचता है हर चीज़, और तर्कहीन होता है, उसका कोई तर्क नहीं होता बातों का, वो किसी प्रकार की बातें करता है, यानी तर्कहीन होता है। मतलब आप क्या करते हैं, उसके लॉजिकल बातें नहीं होंगी, यानी इलॉजिकल बातें होंगी। उसके बाद ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाषा का विकास जो होता है इस एज में फास्ट होता है बहुत ज़्यादा, और सोशलाइजेशन भी इसमें फास्ट होता है, बच्चा सीखता है, और फिजिकल ग्रोथ भी फास्ट होती है उसकी। अब बात करते हैं लेटर चाइल्डहुड की, जो मैंने ये दोनों स्टेज बताए हैं, इनमें बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं और यहाँ से आपके क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलते हैं। तो लेटर चाइल्डहुड जो है आपका, यानी उत्तर बाल्यावस्था है, इसकी स्टेज मैंने बता चुका है। और रॉस, रॉस जो है ये मनोवैज्ञानिक है, और इन्होंने क्या बताया है कि इसे स्यूडो मैच्योरिटी, यानी इन्होंने बोला है कि जो मैच्योरिटी होती है, जो एक परिपक्वता होती है बच्चे में आ जाती है, उसके बाद वो मैच्योर होना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन इन्होंने बोला है कि जो ये लेटर चाइल्डहुड है ना, ये, ये जो है आपकी स्यूडो मैच्योरिटी का ही पार्ट है, यानी स्यूडो मैच्योरिटी बोली जाती है। उसके बाद है आपका कंपटीशन सोशलाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर बच्चे में प्रति उसके बच्चे में क्या होता है, यहाँ पर कंपटीशन की भावना स्टार्ट हो जाती है, उसमें आपकी आपके प्रतिस्पर्धा का एक सामाजिक जो है भाव उत्पन्न हो जाता है। फिर उसे हम क्या बोल रहे थे, प्री गैंग एज, और यहाँ पर हमने बोला इसे गैंग एज, यानी समूह अवस्था। यहाँ पर वो समूह में खेलना स्टार्ट कर देता है, समूह बनाने लगता है, अपने फ्रेंड सर्किल में जाने लगता है। उसके बाद एलिमेंट्री स्कूल, यहाँ पर एलिमेंट्री स्कूल जो है, यानी इसी एज को हम बोल रहे हैं कि एलिमेंट्री स्कूल एज भी कहलाई जाती है। अच्छा, ये सिगमंड फ्रॉइड जो हैं, इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में भी हो सकता है, हाँ इसके बाद लेक्चर में पढ़ेंगे। तो सिगमंड फ्रॉइड जो हैं ये बहुत ही अच्छे, यानी कह सकते हैं कि विख्यात और काफ़ी फेमस आपके मनोसाइकोलॉजिस्ट हैं। और इन्होंने क्या है, जो इनकी एक स्टेज लेटेंसी ऑफ पीरियड, इसको ही इस स्टेज से उन्होंने कंपेयर किया है। दूसरी बात जो है इंपॉर्टेंट है कंक्रीट थिंकिंग, यानी कंक्रीट थिंकिंग से मतलब है कि तर्क, मूर्त तर्क की अवस्था होती है, मूर्त तर्क उनमें आने लगता है। मतलब कहना कि जो चीज़ें सामने हैं उसके बारे में वो तर्क वितर्क अच्छे से कर पाते हैं, लेकिन जो अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है, यानी जो उसके केवल ख्यालों में है, वो सारी चीज़ों के बारे में नहीं सोच पाएगा। अगर मैं बात करूँ जो जैसे उसके सामने चीज़ें रखी तो उसको तो समझ पाएगा, लेकिन आप उसको जो थिंकिंग जो अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है वो अगर बताना चाह रहे हैं, सपोज कि आप बोलते हैं हवा चल रही है, तो हवा चल रही है लेकिन उसे दिख नहीं रही है, उसे यानी दिखनी चाहिए। मूर्त जो है यहाँ पर, मूर्त वर्ड का मीन्स है कि मूर्ति से रिलेटेड, ठीक है, मूर्ति से, तो मूर्त जो निकला है वो मूर्ति से निकला है, तो मूर्त क्या होती है, तो सामने होती है आपके सामने, तो वही चीज़ यहाँ पर कही गई है। उसके बाद ये एक यूनिक स्टेज है, ये आपको पता है। और फिर स्टेज जो कौन सी होती है इसका टाइम पीरियड मैं आपको बता चुका हूँ, सिक्स से ट्वेल्व होता है। उसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो आपकी है वो है एडोलसेंस और किशोरावस्था, जो कि बारह से अट्ठारह होती है, और डब्ल्यू एच ओ जो हमारा कहता है वो दस से उन्नीस साल को किशोरावस्था की स्टेज मानता है। लेकिन इसके बाद जो है इसमें भी दो हम बोल सकते हैं कि एक अर्ली एडोलसेंस होता है, एक लेटर एडोलसेंस होता है। अगर ज़्यादा डिफिकल्ट पेपर बनता है देन तब ये आपको इसकी ज़रूरत पड़ती है, अदरवाइज इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इससे जो पहले हमने चाइल्डहुड में जो पढ़ा है कि बाल्यावस्था में जो पढ़ा है कि लेटर और अर्ली, उस पर से क्वेश्चन बहुत बनते हैं इस प्रकार में। लेकिन यहाँ पर भी मे भी कुछ भी हो सकता है, पैटर्न चेंज भी हो रहा है तो शायद हो सकता है क्वेश्चन इस प्रकार से भी बने। तो अर्ली चाइल्डहुड यानी हमने पढ़ लिया, अब अर्ली एडोलसेंस पढ़ते हैं, जो इसका टाइम पीरियड है वो कितना है, बारह से सोलह ईयर का होता है। और लेटर चाइल्ड लेटर एडोलसेंस का जो पीरियड है वो सोलह से अठारह ईयर का होता है। अच्छा, एक चीज़ और है कि लैटिन शब्द जो है आपका एडोल एडोल्स शेयर जो है आपका, वहाँ से जो है ये एडोसियर जो है आपका, सॉरी एडोसियर जो है वहाँ से क्या है, इस वर्ड से एडोलसेंस वर्ड की उत्पत्ति हुई है। अगर मैं बात करूँ इंग्लिश वर्ड का जो है ये आपका लैटिन शब्द के एडोलसियर से निकला हुआ है, ठीक है। इसका मीन जो होता है वो होता है टू ग्रोथ टू मैच्योरिटी, यानी आप क्या कर रहे हैं कि आप जो है इसका मीन्स जैसे आप समझ सकते हैं कि परिपक्वता की ओर बढ़ना, यानी आप मैच्योर हो रहे हैं और उसकी तरफ अग्रसर यानी गो अहेड, तो ये मीन्स इसका है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, एक चीज़ और इंपॉर्टेंट यहाँ से आती है कि जो ये क्या है आपका चाइल्डहुड है, ये एडोलसेंस है और ये अडल्टहुड है, ठीक है। तो अगर जो हम बात करते हैं एडोलसेंस की या हम किशोरावस्था की बात करते हैं, तो ये चाइल्डहुड और अडल्टहुड के बीच का एक ब्रिज का काम करता है, जिसकी स्टेज आपको बताई, ये ट्रांजिशनल पीरियड होता है, यानी परिवर्तन काल होता है, और इसी को हम ब्रिज कहते हैं। और स्टैनले हॉल ने, स्टैनले हॉल जो है इनकी एक बुक लिखी हुई है, इस पे एडोलसेंस पे लिखी हुई, तो आपसे पूछ सकता है कि कौन सी बुक है, तो मे बी नाम याद होना चाहिए। उसके बाद इसके फीचर्स की बात करते हैं तो period of stress and storm, यानी स्टॉर्म यानी आपका तनाव और तूफान की अवस्था कहलाती है। ये बहुत ही पुराना और ज़्यादा फेमस इसका एक आप कह सकते हैं कॉन्सेप्ट है, जो कि बार बार रिपीट होता रहता है क्वेश्चन में यानी पेपर में। और उसके बाद क्या है, आइडेंटिटी क्राइसिस होता है। इसमें बच्चा, इसमें आप समझते हैं कि जो किशोरावस्था होती है यानी ट्वेल्थ के बच्चों को आपने देखा होगा, वो अपने आइडेंटिटी क्राइसिस में रहते हैं, यानी वो अपनी पहचान बनाने में इसमें बिजी रहते हैं किस प्रकार से मुझे क्या करना है, कैरियर को लेके यानी सारी चीज़ों को लेके वो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं। और lack of stability and adjustment, ठीक है, lack of stability and adjustment की बात करें तो यानी स्थिरता की बहुत उनमें क्या होती है, कमी होती है, समायोजन की बहुत कमी होती है। वो क्या करते हैं कि स्टेबल नहीं होते हैं, उनकी अभी पल भर में कोई चीज़ उन्हें पसंद आती है, उसके बाद थोड़े टाइम में उनको कुछ और चीज़ पसंद आएगी, यानी इस प्रकार से उनका जो विचार जो होते हैं वो स्थिर नहीं होते हैं, वो वेरिएबल यानी चेंजेबल होते हैं। फीलिंग ऑफ रिवॉल्ट, उनमें ये फीलिंग रिवॉल्ट की बहुत होती है, विद्रोह की भावना। अगर अगर उन्हें उनके पेरेंट्स या कुछ समझा रहे हैं तो पेरेंट्स की बात या उनके टीचर की बात उन्हें ठीक नहीं लगती, उनके अपने फ्रेंड सर्कल की बात ज़्यादा अच्छी लगती है, यानी वो फ्रेंड्स पे ज़्यादा भरोसा करते हैं इस एज में, ना कि अपने पेरेंट्स या अपने टीचर पे। तो अगर बात करें इसी एज में जो होता है आपका लीडरशिप स्किल भी डेवलप होने लगती है, उनमें एक नेता यानी एक लीडर बनने की एक जो है जिज्ञासा पैदा होने लगती है। और वोकेशनल एंजाइटी यानी वो कैरियर को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन में रहते हैं कि मुझे आगे क्या करना है, कैसे करना है, ये सारे। और थ्रेशोल्ड that mean इसको हम बोलते हैं कि दहलीज, यानी ये जो है आपका अडल्ट जो हुड है, यानी जब आप मैच्योर होने की यानी अट्ठारह से प्लस जाएंगे तो उसकी एक दहलीज है जिससे आप उसके बाद सीधे कहाँ पहुँचेंगे, अडल्टहुड पे पहुँचेंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ प्रॉब्लम एज है, ये काफ़ी डिफ़िकल्ट पीरियड है लाइफ का जिसमें बच्चा समझ नहीं पाता कि उसे क्या करना है, कैसे करना है, क्योंकि यहाँ पर उसमें बायोलॉजिकली चेंजेस हो रहे होते हैं उसकी बॉडी में और बहुत सारे केमिकल और इंटरनल और एक्सटर्नल सारी चीज़ें चेंजेस हो रही होती हैं, जिस वजह से वो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक रहता है और उसको एक कह सकते हैं कि प्रॉब्लम एज या फिर most difficult period of the life ये होता है इस बच्चे का। उसके बाद इसी को हम गोल्डन एज या गोल्डन टाइम भी कहते हैं, क्योंकि बच्चा इसी एज में बिगड़ता या बनता है। कहते हैं अगर इस एज में संभल गया देन वो अपने लाइफ में कुछ ना कुछ बेटर कर लेगा, अगर इस एज में वो बिगड़ गया तो वो यानी तभी कहते हैं, मैंने इससे पहले वीडियो में पढ़ा है कि डेवलपमेंट क्या है वो जो है आपका डिक्रीज और इंक्रीज दोनों हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो ग्रोथ है वो आपकी क्या है, केवल केवल इंक्रीजमेंट यानी इंक्रीज होता है उसमें। तो इसीलिए तो बोला है वो कि अब अगर गोल्डन टाइम बोला गया है तो गोल्डन टाइम का मीन्स क्या है कि भाई अगर वो व्यक्ति यानी जो बच्चा है उसको अगर सही गाइडलाइन नहीं मिली या सही तरीके से उसको नहीं मतलब सुधारा समझाया गया तो वो अपने किसी ऐसे बच्चों में पड़ गया जो कि क्राइम की तरफ मुड़ गया, तो बहुत सारी चीज़ें बिगड़ भी सकती हैं। स्प्रिंग सीजन भी इसी को बोलते हैं। नेक्स्ट आपका हीरोशिप, हीरोशिप दैट मीन कि जैसे सपोज मूवी आती है न्यू तो बच्चे उसको क्या करते हैं, जस्ट कॉपी करते हैं। अभी कबीर सिंह आया मूवी आया तो उसमें देखा कि आप लोगों ने जस्ट कॉपी उनकी बियर्ड एंड चश्मा और वगैरह वगैरह सारी चीज़ें कॉपी करने लगते हैं, तो उनको ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती हैं। डे ड्रीमिंग होते हैं ये, इस इस एज में ये बच्चे डे ड्रीमिंग भी होते हैं, मतलब दिवस स्वप्न की बात करते हैं, मतलब उन्हें सपने बहुत देखते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता हकीकत में नहीं जी रहे होते हैं, वो एक्चुअली हकीकत में नहीं होते हैं। दूसरा मैक्सिमम डेवलपमेंट ऑफ इंटेलेक्ट, यानी उनका जो मानसिक विकास है वो ज़्यादातर इस एज में हो चुका होता है, मोस्टली कंप्लीट हो जाता है।
उसके बाद यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि सम इंपॉर्टेंट ईटिंग डिसऑर्डर कौन कौन से होते हैं। तो एक तो है एनोरेक्सिया नर्वोसा, जिसमें गर्ल्स को ऐसा लगता है कि उनका वेट बढ़ रहा है और ये मोस्टली किसमें पाया जाता है, गर्ल्स में ही पाया जाता है। एक बुलूमिया जो है, बुलूमिया जो है इसमें भी क्या होता है, अटेंशन सीकर होता है और इसमें ज़्यादातर वो ऐसा करेगा कि खाएगा बहुत ज़्यादा फिर उसको उल्टी करेगा जिससे कि उसे अटेंशन मिले। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। ये भी जो है आपके दो डिसऑर्डर हैं और जो ये दोनों हैं ये गर्ल्स में मोस्टली पाए जाते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग. अगर वीडियो आपको पसंद आई है और आपको लेसन काफ़ी ठीक लगा है तो फिर लाइक सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को।
Thank you for watching my channel and please like, subscribe and share.